आपको शुरुआत में कहा कि बीजेपी का जो गंदा और जहरीली जो प्रचार है उसको लोगों को सकारात्मक ले जाके बताने का काम हमारा ये करेगा। हम कोई कांग्रेस इस देश को बचाना चाहती है, देश को बर्बाद करने वालों से, और इसलिए जो भाजपा का जो गंदा प्रोग्राम शुरू है वो गंदे प्रोग्राम को रोकने के लिए सकारात्मक भूमिका लेकर हमारा IT media काम करेगा। एक छोटा कार्यकर्ता भी उनके लिए काफ़ी है, इसलिए वो सचिन हमारा नड्डा के लिए काफ़ी है। NanaPatole कुर्सी के पीछे नहीं दौड़ता।
ना ना।
मेरा मेरे मैंने मेरी मानसिक मैंने मेरा विचार नहीं बताया। संवैधानिक व्यवस्था के आधार पर हमने आर्टिकल 328 के आधार पर राज्य सरकार को विधानसभा का इलेक्शन बैलेट पे लेना, इलेक्ट्रॉनिक मशीन पे लेना, उसका एक कानून बनाने का अधिकार है। ये मैंने अपने व्यवस्था से नहीं, मुझे अगर बैलेट पे वोट करना है तो सरकार ने मेरे को बैलेट की व्यवस्था करके देना चाहिए। उनको इलेक्ट्रॉनिक मशीन पे करना है तो उन्हें इलेक्ट्रॉनिक मशीन पे करना चाहिए। तो वो व्यवस्था है, मैं व्यवस्था के बारे में बात कर रहा हूँ और संवैधानिक व्यवस्था से कोई बड़ा नहीं होता, इसलिए उनका मत उनके पास, मेरा मत मेरे पास, वो मेरी, मेरे, मेरे अधिकार है वो। हमने तो इसके पहले ही, अभी तो तुम पढ़ रहे हो राज्य सरकार के जो आपको माहिती आई उसका, मैंने पहले ही कहा कि विमान में खराबी होने के वजह से राज्य राज्यपाल को सरकार ने पहले ही बता दिया था, लेकिन बीजेपी ने जो मूल इशू को डाइवर्ट करने के लिए राज्यपाल को, वो तो किसी को भी ले सकते हैं, सेलिब्रिटी को भी ले सकते हैं, उनका तो क्या है, मोदी है तो किरीट सोमैया के बातों पे आप विश्वास करते हो? नहीं, वो सांसद रहे तो मैं भी सांसद रह चुका हूँ, मैंने भी कई सांसद देखा हूँ पार्लियामेंट में, मेरा वो इशू नहीं है ना। आदमी की कोई क्रेडिटेबल भी तो होना चाहिए ना। अब वो तो हर बार तो उन्हें कितने उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई, वो दस्तावेज के साथ बिल्कुल सामने आ रहे हैं, ये ऐसा हो गया जैसा उसने बिल्कुल वो सही डाकूच है, उनके स्टाइल है वो, तुम उनके भांदे में पड़ो ही मत। करप्शन कांग्रेस कभी भी नहीं, नहीं तो जैसे जब एक भाई साहब ने पूछा था कि जो अब केंद्र में छः साल से जो सरकार बैठी है, पैसे वाली है, सत्ता में है, पैसे लगा के क्या क्या करती है, आपने नहीं बताया, मैं तो आरोप नहीं किया। कांग्रेस तो वही लोग कह रहे थे कि साठ साल सत्ता में थी। मैं आप लोगों को एक बार हमारे गांधी परिवार से मिलाता हूँ और मोदी जी से तो आप रोज देखते ही हो, तो आपको समझ में आएगा कि गांधी परिवार कैसा है। अगर ये इनके जैसे रहते तो देश तो तभी बर्बाद हो जाता था। आप लोग और तुम लोग हम तो दिखते ही नहीं।
इसलिए मैं, हमारा पक्ष, हमारी पार्टी ये भ्रष्टाचार के विरोध की पार्टी है, ये हमारी कांग्रेस पार्टी आम जनता की पार्टी है, किसानों की पार्टी है, और इसलिए भ्रष्टाचार ये हमारे देश नहीं, हमारा देश खड़ा होना चाहिए। आपको पता है कि ये बजट जो हुआ अभी केंद्र सरकार का, केंद्र सरकार के बजट में डिसइन्वेस्टमेंट का पे जोर दिया। डिसइन्वेस्टमेंट यानी क्या हो गया कि ये जो कांग्रेस ने इस देश में मेहनत कर कर जो पीयूसीज बनाई, जो प्रॉपर्टीज बनाई देश की, वो बेचने का काम ये लोग करेंगे। कितना रुपया जमा करेंगे? एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ रुपया। उसमें महाराष्ट्र का क्या बेचने वाले पता है आपको? महाराष्ट्र का जो शिवाजी टर्मिनल अपना जो है ना स्टेशन, जिसको जीएसटी बोल, अ, क्या सीएसटी बोलते हैं, सीएसटी बोलते हैं, वो भी बेच रहे हैं। जो हमारी सबकी शान, जो हमारी रेलवे देखकर मेट्रो बनी दिल्ली में कोकण रेलवे को, वो कोकण रेलवे भी बेचने निकाले। अब क्या क्या बेचेंगे? इनने पहले तो जवाब देना चाहिए ना, राज्यपाल का इशू लेके घूम रहे ना ये लोग। एयरपोर्ट भेज दिए, रेलवे भेज दिए, एयर इंडिया भेज दिए, लाल किला भेज दिए। अब मैं इसलिए आप लोगों को कहता हूं कि इन लोगों को हमारा जो आज प्रोग्राम हमने आपको आप जिसके लिए बुलाया, ये सोशल मीडिया के माध्यम से हमारा एक ही रहेगा कि ये जो लोगों को भ्रमित करने का पाप ये लोग करते, जाति धर्मों में लड़ाते, ये उसका इलाज हम तुरंत करेंगे। तो कहा है कार्रवाई करे, कांग्रेस की भूमिका है। वो रामजादे हरामजादे पे भी कार्रवाई करने की मांग हमने की है, उस पर क्यों नहीं कर रही केंद्र सरकार? हमने राज्य सरकार को कहा है कांग्रेस की भूमिका है, कोई भी धर्म के बारे में कोई भी हो, किसी भी धर्म के ऊपर कोई भी टीका नहीं कर सकता, किसी धर्म को गाली नहीं दे सकता। कांग्रेस सेकुलरिज्म को मानने वाला है और इसलिए कोई भी ऐसे लोगों को कांग्रेस में कोई मान्यता हो नहीं सकती, किसका सपोर्ट करने का कोई कारण नहीं बनता। बजरंगी अली बजरंग बली वाले भी लोग हैं, उनको भी कार्रवाई करना पड़ेगा अपने। अभी शुरुआत हुई होगी शायद। <laughs> नहीं, मेरी बात समझ लो ना पूरी। आप आपने सवाल किया, मैं बता रहा हूँ। कैसा है कि आयोग जब आता है, आयोग का रिपोर्ट आता है, आयोग का रिपोर्ट कैबिनेट के सामने आता है, उसको उसमें का कितना लेना कितना नहीं लेना, उसको मानने का नहीं मानने का। जब स्वामीनाथन समिति का सिफारिश जब केंद्र सरकार के पास आई, सरकार ने सिक्सटी, सिक्सटी उसकी सिफारिशें को स्वीकृत किया। बाकी सिफारिशों के बारे में विचार चल रहा था, लेकिन उसी समय में इलेक्शन आए। इलेक्शन आने के बाद में किसने कहा था कि हम स्वामीनाथन समिति की सिफारिश लागू करेंगे?
फेकू फेकू नहीं प्रधानमंत्री जी ने कहा था, प्रधान मोदी जी ने कहा था, क्यों नहीं किया? हमने तो साठ किया सिफारिश, साठ उन्हें। और बाद में जिनको एक बता रहा हूं, आपने पूछा इसलिए, जैसी सरकार आई उसके बाद मोदी की सरकार ने तुरंत सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट किया कि हम स्वामीनाथन समिति की सिफारिश लागू नहीं करेंगे। किसने कहा था? उनने चुनाव के पहले कहा था। चुनाव होने के बाद जैसे प्रधानमंत्री बने जुमला हो गया।
लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।